Trinetra Churu update में आपका स्वागत है। जिला कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी सांवरमल वर्मा ने कहा है कि सुजानगढ़ विधानसभा उपचुनाव के अंतर्गत आदर्श आचार संहिता की पूरी तरह पालना सुनिश्चित करवाए। इसमें किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जिला कलेक्टर आज कलेक्ट्रेट में विधानसभा उपचुनाव को लेकर आयोजित प्रकोष्ठ प्रभारी एवं अतिरिक्त प्रभारी अधिकारियों की बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव के दौरान प्रत्येक अधिकारी अपने दायित्व को समझे और पूरी गंभीरता से उसका निर्वहन करे। उन्होंने कहा कि निर्वाचन कार्य को प्राथमिकता दे, निर्वाचन कार्य में किसी प्रकार की लापरवाही एवं शिथिलता नहीं बरतें। इस दौरान उप जिला निर्वाचन अधिकारी पी आर मीना ने भी विभिन्न प्रकोष्ठ प्रभारियों से बिंदुवार चर्चा की और आवश्यक निर्देश दिए। सालासर में प्रस्तावित मेले के दौरान कानून सुरक्षा व्यवस्था एवं कोरोना वायरस की रोकथाम एवं बचाव के लिए आवश्यक व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के लिए आज जिला मेला प्राधिकरण के अध्यक्ष एवं कलेक्टर सांवरमल वर्मा की अध्यक्षता में हनुमान सेवा समिति सालासर में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा कर आवश्यक निर्देश दिए गए। इस मौके पर जिला कलेक्टर ने अधिकारियों को बिजली, पानी, स्वास्थ्य, सड़क सफाई सहित विभिन्न व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के निर्देश दिए और कहा कि मेले के दौरान राज्य सरकार द्वारा जारी कोविड उन्नीस प्रोटोकॉल एवं गाइडलाइन की पूरी तरह पालना सुनिश्चित की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि सालासर मंदिर में दर्शन के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को बहत्तर घंटे से कम पुरानी R T P C R report प्रस्तुत करनी होगी तथा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद ही मंदिर में प्रवेश दिया जा सकेगा। जिला मुख्यालय के वार्ड नंबर सैंतीस में बुजुर्ग की हत्या मामले में आज भाजपा कार्यकर्ताओं व मोहल्ले वासियों ने एक आक्रोश रैली निकालकर नामजद आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग की। इस दौरान पुलिस अधीक्षक के नाम ज्ञापन भी सौंपा गया। शहर के इंद्रमणि पार्क से कलेक्ट्रेट तक निकाले गए पैदल मार्च में बड़ी संख्या में महिलाओं ने भी भाग लिया और हाथों में तख्तियां लिए नारेबाजी करते हुए रफीक के हत्यारों को गिरफ्तार करने की मांग की। इस मौके पर प्रधान दीपचंद राहड़ सहित भाजपा के अनेक कार्यकर्ता व मृतक के परिजन तथा मोहल्लेवासी मौजूद थे।
ये वार्ड नंबर सैंतीस में रफ़ीक की हत्या हुई है। वो अपने न्याय मांगने के लिए यहाँ प्रशासन के पास आई हैं। काफ़ी दो तीन दिन से वो चक्कर काट रही हैं कोतवाली की और पुलिस के बीच के अंदर। पुलिस उसकी सुनवाई नहीं कर रही है और अभी हम सब धरने धरने पर बैठकर और एडिशनल साहब को ज्ञापन दिया है और उन्होंने विश्वास दिलाया कि सात दिन के अंदर जल्द से जल्द उनको गिरफ्तार करें।
पिछले दिनों मेरे ताऊजी की बेरहमी से हत्या कर दी गई थी। उस सिलसिले में आज हम एस पी साहब को ज्ञापन देने जा रहे हैं। दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और बाकी आरोपी अभी तक खुलेआम घूम रहे हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से हमको धमकियां मिल रही है।
जब से ये प्रशासन मर्डर हुआ, परिजन यहाँ पे धरने पे लेके बैठे, उसके बाद भी न्याय मिला, न्याय नहीं मिला। अभी तक जो नामजद लोग थे गिरफ्तारी के लिए, पुलिस प्रशासन ने अभी तक दो लोगों को गिरफ्तार किया, बाकी लोग ऐसे ही घूम रहे सरेआम। इसलिए सारे लोग राठौड़ साहब के पास आए, राठौड़ साहब ने ऐसा टाइम दिया, आज ये सारे परिजन आए हैं, इन्होंने सात दिन का प्रशासन ने समय दिया, गिरफ्तार कर लेंगे, अन्यथा हम इससे बड़ा आंदोलन करेंगे।
प्रदेश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए राज्य सरकार ने रात्रि नौ बजे से सुबह छह बजे तक शहरी क्षेत्रों में कर्फ्यू के आदेश दिए हैं, जिसके तहत रात को नौ बजे बाद कोई भी दुकानदार दुकान नहीं खोल सकता। लेकिन अभी भी कई लोग प्रशासनिक आदेशों की अवहेलना करते हुए नजर आते हैं। इसी को लेकर sardarshahar तहसीलदार कुटेंद्र कंवर ने शहर के मुख्य बाजार, रेलवे स्टेशन व बहादुर सिंह कॉलोनी आदि में गश्त की तो कई दुकानें खुली हुई नजर आई, जिस पर तहसीलदार ने समझाइश करते हुए दुकानों को बंद करवाया और कहा कि आगे से अगर गाइडलाइन की अवहेलना हुई तो कार्रवाई की जाएगी।
रात को एस ओ पी की पालना के लिए पहली बार गश्त की गई थी। हालांकि कुछ दुकानें खुली मिली, क्योंकि शायद कुछ दुकानदार तक ये अभी तक मैसेज गया नहीं था कि रात नौ बजे बाद दुकानें बंद करनी है। तो क्योंकि फर्स्ट दिन था तो हमने सिर्फ दुकानें बंद करवाई, किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो फिर से गश्त करेंगे, अगर फिर भी कोई दुकानें खुली मिलती हैं तो फिर चालान काटे जाएंगे।
वहीं कोविड की रोकथाम हेतु चिकित्सा विभाग के द्वारा नियमित टीकाकरण अभियान भी चलाया जा रहा है। इसी के अंतर्गत आज चूरू मुख्यालय स्थित एस के मेमोरियल स्कूल में एक कैंप का आयोजन कर टीकाकरण किया गया। टीकाकरण के दौरान वार्ड के लोगों ने बड़े ही उत्साह के साथ वैक्सीनेशन करवाया। इस मौके पर संस्था के निदेशक एल एन इंदौरिया सहित विद्यालय का स्टाफ मौजूद था।
दिनांक आठ अप्रैल को यहाँ स्थानीय S K memorial senior secondary school में कोरोना टीकाकरण अभियान जारी है। पैंतालीस साल से ऊपर जो भी पात्र हैं उन सभी को आकर कोरोना टीका लगवाना चाहिए। ये हमारी सुरक्षा में है। सरकार का सहयोग करें, कोरोना टीका लगाएं और बीमारी से बचें।
कोरोना की रोकथाम हेतु जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। इसी के तहत जिला पुलिस अधीक्षक नारायण टोगस के निर्देशानुसार बिना मास्क के वाहन चलाने वाले वाहन चालकों के खिलाफ भी कार्रवाई करते हुए चालान काटे जा रहे हैं। यातायात प्रभारी रजी राम के नेतृत्व में आज महिला पुलिस की जुलू टीम ने मास्क न पहनने व गाइडलाइन की अवहेलना करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अठारह जनों के चालान काटे। वहीं sardarshahar में भी यातायात पुलिस के हेड कांस्टेबल गणपत राम के नेतृत्व में पुलिस ने शहर के गांधी चौक, घंटाघर, बस स्टैंड व रेलवे स्टेशन सहित आसपास के क्षेत्र में कोरोना गाइडलाइन की अवहेलना व यातायात नियमों की पालना नहीं करने वाले वाहन चालकों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए चालान काटे। इस मौके पर हेड कांस्टेबल गणपत राम ने बताया कि वैश्विक महामारी को देखते हुए यह कार्रवाई निरंतर जारी रहेगी।
आज हमारे उच्च अधिकारियों के निर्देशानुसार जो मास्क नहीं लगा रहे हैं, तीन सवारी बिठा रहे हैं, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है, समझाइश की जा रही है। उसके बावजूद भी कोई नहीं मान रहा है तो उसके खिलाफ मास्क की भी कार्रवाई का चालान कट रहा है। वह तीन सवारी वह हेलमेट नहीं लगा रहा है, उसको भी खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। बिल्कुल लगातार कार्रवाई की जा रही है। दो तीन दिनों में काफ़ी असर पड़ा है, फिर भी हम समझाइश कर रहे हैं और धीरे धीरे मास्क भी लगा रहे हैं लोग बाग, हेलमेट भी लगा रहे हैं, तीन सवारी नहीं बिठा रहे और प्रयास है और काफ़ी सुधार दिख रहा है।
चूरू मुख्यालय के कलेक्टर सर्किल के पास पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कल देर रात जयपुर से आई स्लीपर बस में करीब साठ किलो डोडा पोस्त जब्त किया है। वहीं एन डी पी सी act के तहत कार्रवाई करते हुए दो महिलाओं सहित एक युवक को इस मामले में गिरफ्तार भी किया गया है। तीनों आरोपियों का आज स्वास्थ्य परीक्षण करवाया गया। मामले की जांच सदर थाने की पुलिस कर रही है।
ये रात को कोतवाल साहब चूरू की ओर से एक मुकदमा दर्ज किया गया था एन डी पी एस का, जिसमें साठ किलो डोडा पोस्त बरामद किया गया था। इसमें दो महिला और एक पुरुष जो मध्य प्रदेश में भोपाल के पास के रहने वाले हैं, उनके कब्जे से ये बरामद हुई है, जिनको आज कोर्ट में पेश करके दो दिन का पी सी रिमांड लिया गया है और जांच जारी है। यहाँ पर ये गाड़ी का वेट कर रहे थे, इलेक्ट्रिक सर्किल पर व्हीकल से बरामद किया गया।
अब गर्मी में क्यों होना परेशान, जब आपके शहर में खुल चुका है कूलर्स का भव्य प्रतिष्ठान। तो चले आइए हरी ट्रेडिंग कंपनी के पास और ले जाइए अपना मनपसंद कूलर और पाइए गर्मी से राहत। हमारे यहाँ पर सभी प्रकार के लोहे, फाइबर व प्लास्टिक बॉडी के कूलर उपलब्ध है, वो भी वाजिब दामों में। एक से एक टॉप क्वालिटी के साथ में होम डिलीवरी की सुविधा भी उपलब्ध है। इसके साथ ही कूलर के सभी प्रकार के स्पेयर पार्ट्स, घास और हनीकॉम्ब भी उपलब्ध है। कोविड नाइन्टीन के बचाव हेतु मास्क लगाएं व सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करें, क्योंकि आपका स्वास्थ्य और सेवा ही हमारा ध्येय है। हमारा पता Hari trading company, bank of Baroda के सामने, पुरानी सड़क, चूरू। संपर्क करें भास्कर अग्रवाल, जगदीश प्रसाद अग्रवाल।
श्री दादू दयाल सैंडस्टोन हमारे यहाँ पर करौली, धौलपुर, बंसी पहाड़पुर के पत्थरों पर कुशल कारीगरों के द्वारा नक्काशी व खुदाई का कार्य किया जाता है। अगर आपको अपने घर, फार्म हाउस, मंदिर की सजावट हेतु पत्थर की जाली, खूबसूरत फव्वारे, सुंदर झरने, झरोखे, गमले, शेर, हाथी, घोड़े, मूर्ति, भव्य चौखट, लैंप, सोफा सेट, छतरी, आकर्षक पिलर बनवाने हो तो संपर्क करें Shri Dadu Dayal sandstone, T point, Sardarshahar road, Ratangarh. Proprietor Pappuram Saini, Dosa वाले।
The Churu central cooperative bank के प्रबंधक के नाम परसनेऊ क्षेत्र के किसानों ने मूंगफली की बिक्री की गई फसल का भुगतान दिलवाने की मांग को लेकर आज ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में उल्लेख किया गया कि तहसील के दर्जनों किसानों की मूंगफली समर्थन मूल्य पर खरीदी गई थी, लेकिन उक्त मूंगफली का भुगतान किसानों को अभी तक नहीं मिला है। इस संबंध में राजफेड अधिकारी व परसनेऊ जी एस एस के व्यवस्थापक के खिलाफ अनियमितता बरतने का आरोप लगाते हुए कार्रवाई करने की भी मांग की है। इस मौके पर बड़ी संख्या में क्षेत्र के किसान मौजूद थे। कोविड की रोकथाम हेतु राजलदेसर के राजकीय चिकित्सालय में भी वैक्सीनेशन का कार्य निरंतर जारी है। चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर संजय बुंदेला ने बताया कि अब तक करीब पच्चीस सौ लोगों के वैक्सीनेशन किया जा चुका है। वहीं इसके लिए राजलदेसर युवा विकास समिति के कार्यकर्ताओं के द्वारा भी कस्बे वासियों को प्रेरित किया जा रहा है। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग की पालना व मास्क लगाने की भी हिदायत दी जा रही है।
पर सभी महिलाओं को कोरोना का टीका लगाना चाहिए। मैंने ये पहला टीका लगाया है, इसमें कोई ऐसी कोई परेशानी नहीं है जिससे अपन कोरोना से बचाव कर सके। सभी महिलाओं को मैं कहना चाहती हूँ कि सभी आए और ये टीका लगाएं जिससे कि वो सुरक्षित रहें और आगे अपने साथ और अन्य घर की महिलाओं को भी लेकर आए और मास्क लगाए रखें, सैनिटाइज से हाथ साफ करते रहें और टीका लगाने अधिक से अधिक इसका प्रचार करेंगे जिससे सभी टीका लगाएं और अपनी सुरक्षा कर सकें।
पहला सुख निरोगी काया। Trinetra tv व त्रिनेत्र योग धाम के इस विशेष अभियान के तहत हम आपको समय समय पर स्वास्थ्य व जैविक खान पान के क्षेत्र में हो रहे कार्य के बारे में अवगत करवाते रहते हैं। इसी सिलसिले में आज आपको लेकर चलते हैं रतनगढ़ तहसील के गांव गोरीसर के पास स्थित एक फार्म हाउस पर। इस फार्म हाउस में जैविक सब्जियों सहित विभिन्न उत्पाद तैयार किए जा रहे हैं। देखिए डॉक्टर मनोज योगाचार्य की खास रिपोर्ट।
नमस्कार। अभी रतनगढ़ से चूरू की ओर आ रहे थे तो गोरीसर गांव है, आपने ये जगह देखी होगी। यहाँ पर शुक्रनाथ जी जो हैं वो महाराज यहाँ पर थे और उन्होंने यहाँ बहुत सारा एक बाग जो है वो जचाया। अभी तो वो जो है रतनगढ़ आश्रम में है, लेकिन उनके जो शिष्य हैं श्यामनाथ जी वो यहाँ पर बैठते हैं। मूल विशेषता क्या है ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये स्थान जो है ये बेर के लिए फेमस हुआ, बिना दवाई के बेर, और वो बेर इतने स्वादिष्ट होते हैं कि लोग आते जाते यहाँ से खरीदते हैं। उसके बाद में जैविक खेती करनी शुरू की और जैविक खेती में इन्होंने अलग अलग प्रकार की सब्जियां लगाई। तो लोग आते हैं तो उनको बड़ी रुचि से जो है इन सब्जियों को लेकर जाते हैं। मेरा उद्देश्य केवल इतना है कि आपको जानकारी दें कि ये जैविक सब्जियाँ जब खाते हैं तो इसका आनंद, इसका मज़ा ही कुछ और होता है। बाहर से लोग आते हैं, इतने लोग लेने आते हैं, तो आप भी जागरूक होइए और अपने खेत में जैविक खेती लगाइए। अब श्यामनाथ जी हमारे साथ हैं। आ जी महाराज जी, यहाँ पर आ जय श्रीनाथ जी की, यहाँ पर जो बाबा जी ने जो पहले पेड़ लगाए थे और लगाए थे, आज क्या स्थिति है उनकी और सब्जी की क्या स्थिति है?
जो पेड़ लगाए वो सुरक्षित है और सब्जियां बढ़ा रहे हैं।
जी हाँ,
सब्जियां अनेक तरह की लगा रहे हैं, सीजन वाइज सीजन है।
अभी आपके पास क्या उपलब्ध है सब्जियों में?
अभी पत्ता गोभी है, पत्ता गोभी में एक लाल गोभी भी लगा रखी है।
अच्छा,
हाँ, और सर्दी के मैंने ब्रोकली भी लगाई थी, हरी गोभी आती है।
ब्रोकली लगाई थी आपने?
हाँ, ब्रोकली भी लगाई और सब्जी हर टाइम के लगाते हैं।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
अब काकड़ी, खरबूजा
गर्मी की जो फसलें हैं, तो लोगों का क्या रुझान रहता है यहाँ आपके पास आते हैं?
गर्मी की अब तैयारी कर रहे हैं। आते हैं तो वो देसी सब्जी के लिए रुचि रहती है सब लोगों की कि वो
देसी सब्जी। अच्छा, क्या भाव रहता है जैसे बाजार का आपका सब्जी का क्या भाव रहता है?
हमारा भाव तो यहीं का रहता है, <laughs> यहाँ का रहता है।
अच्छा, यहाँ का रहता है। अभी जैसे गोभी अभी भी बंद गोभी आपके पास है?
हाँ, पत्ता गोभी है ना, बीस रुपए किलो देते हैं ये गोभी।
हाँ, अच्छा, अभी बीस रुपए किलो है।
हाँ, फूल छोटा आएगा इसमें, लेकिन ये ठोस आएगा।
और हाँ, अब तो मौसम का बेमौसम का है, अभी ठोस आएगा।
हाँ, फूल है वो ठोस आएगा।
और प्योर जैविक करते हैं आप, इसमें क्या क्या डालते हैं मतलब सब्जियों में?
हाँ, प्योर देसी खाद है सारी, गोबर की खाद।
देसी गोबर, गोबर की खाद से लेते हैं।
हाँ, पशु देखो हमारे कितने हैं यहाँ,
अच्छा, कितनी गायें हैं आपके पास?
अभी दस गाय है।
दस गाय, तो उन्हीं की खाद डालते हैं।
हाँ, उनकी खाद डालते हैं, देसी खाद से तैयारी करते हैं सब।
हम्म, और क्या क्या सब्जी है? जैसे घिया है, घिया आपके पास ऑर्गेनिक है?
हाँ, घिया है, पुदीना है और लोहिया है और सब्जी अब तैयारी हो रही है।
हम्म, लोहिया है। जी जी। तो लोगों का क्या रुझान होता है, कहाँ कहाँ से लोग आते हैं आपके पास?
रास्ते बगते सब आते हैं, बीकानेर तक ले जाते हैं, कहीं दिल्ली से आते हैं वो ले जाते हैं।
सारे आते हैं। अच्छा अच्छा, तो मतलब प्रचार हो गया आपका।
और हाँ,
ये कितने साल से ये जो आपने कर रखा है यहाँ पर?
ये नब्बे में बिजली लगी थी इस यहाँ, नब्बे के बाद में चालू हो रहा है, लगातार चल रहा है।
हम्म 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 लगातार चल रहा है। जी, तो आप देखें कि नब्बे के बाद में जो है लगातार यहाँ पर सब्जियों का और बेर का मूल रूप से प्रचार जो है वो बेर से हुआ, फिर अब सब्जियों पर आ गए हैं और यहाँ लोग आते हैं, बैठते हैं, बड़ा आनंद आता है। तो आप जैविक सब्जियाँ जो हैं उनको खाइए, जिससे इस प्रकार से जो किसान जो तैयारी करते हैं, जो जैसे महाराज जी ने यहाँ शुरू किया तो एक प्रेरणा मिली, तो इनको देखकर चार लोग और भी, मैं बचपन से सुनता हूँ, लोग चर्चा करते हैं कि बेर जो है वो उनके गौरीसर वाले बाबा जी के जो है वो बेर बड़े अच्छे हैं। तो ये चर्चाएं चले, जब हम अच्छी चीज़ें लगाएंगे तो चूरू का नाम पूरे वर्ल्ड में, पूरे देश में जाएगा कि चूरू के जो बेर हैं वो बहुत अच्छे हैं। तो ऐसी ऐसी चीज़ें हम लगाएं, यहाँ की सब्जियाँ फेमस हो, क्योंकि यहाँ बालू मिट्टी में जो है वो चीज़ें हमारी तैयार होती है और बालू मिट्टी जो है उससे शुद्ध मिट्टी कोई नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ बचता ही नहीं है, ना सर्दियों में ना गर्मियों में। इतना ठंडक और गर्मी होती है कि कोई कीट रह रह ही नहीं पाता। तो हमें इन इस मिट्टी का उपयोग लेना चाहिए और जैविक सब्जियों की ओर जाना चाहिए। तो महाराज जी कोई संदेश देना चाहें हमारे दर्शकों को तो क्या कहेंगे?
जैविक सब्जी के बारे में, कुछ खाने पीने के बारे में।
जैविक सब्जी का स्वाद अलग होता है, वैसे टेस्ट होता है इसमें, गुणवत्ता होती है।
जी। हाँ।
एक इसको जैसे दो दिन तक रख दो, ये नष्ट खत्म नहीं होगी, खराब नहीं होगी।
हाँ। हाँ, खराब नहीं होगी, हाँ।
अब पालक लगाते हैं हम, पालक लोग कहते हैं कि बाजार से ले जाते हैं, दूसरे दिन वो गल जाता है, स्मेल भी आती है।
हाँ। और स्मेल भी आती है अलग सी उसमें।
यहाँ का पालक है वो टेस्टी भी होगा और दो दिन तक खराब नहीं होगा।
हाँ। हाँ।
आप उसको ले जाके रख दो, वो पत्ते वैसे ही रहेंगे, गलेगा नहीं है।
चिकनाई सी रहेगी उसमें। हाँ।
अभी अनार है और झाड़ियाँ तो है ही फेमस है, और खेजड़ी लगाई है अभी।
हाँ। हम्म। अचार वगैरह भी आपने रख रखे हैं?
हाँ, अचार भी यहाँ बना रखा है।
अच्छा, अचार कौन बनाते हैं यहाँ?
एक गुआर पाठे का अचार है, मैं ही बनाता हूँ।
अच्छा, ग्वारपाठे का भी?
हाँ, मीठा गुआर पाठा लगा रखा है, गुआर पाठे का अचार है, तुम्बे का अचार है, और नींबू, कैरी, कैरिया, कैर सांगरी अचार सीजन वाइज बनाते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। और दाल वगैरह भी ये देसी?
दाल तो यहाँ थोड़ा बहुत होती है, मोठ की, मूंग की वो रखते हैं।
देसी मूठ मूंग जो होते हैं, अच्छा उनकी रखते हैं।
हाँ हाँ।
जी। तो देखिए ये सब चीज़ें मतलब ये अच्छा सा लगा हमें, मतलब यहाँ आए और देखा ना तो बड़ा ऐसे फील हुआ कि जहाँ रोड रोड पर हमारे खेत हैं तो हमें इनको डेवलप करना चाहिए। और ये रोड पर अगर हम जैविक खेती को बढ़ावा देंगे तो आने जाने वाले लोगों को पता चलेगा कि चूरू में ऐसा काम हो रहा है। और एक छोटा सा बोर्ड भी लगा दिया कि हमारे यहाँ जैविक सब्जियाँ जो है ये मिल रही हैं, ये मिल रही हैं, तो इससे हम लोग अपना एक प्रचार कर पाएंगे। और आप सभी किसान जो है वो मजबूत हो। आधार यही है, परंपरागत खेती हमारा आधार है, गाय का गोबर गोमूत्र ये हमारा आधार है। इस आधार को मजबूत बनाएं और अपने आप को, देश को, सबको मजबूत बनाते रहें। महाराज जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो अब मैं लेता हूँ इजाज़त Trinetra tv के लिए, मेरे साथी नरेश जी के साथ नमस्कार।
सुजानगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर भारत निर्वाचन आयोग की ओर से नियुक्त व्यय पर्यवेक्षक महेश जी जीवड़े ने आज सुजानगढ़ विधानसभा क्षेत्र में विभिन्न स्थानों पर तैनात स्थानिक निगरानी दलों एवं उड़न दस्तों के कामकाज का औचक निरीक्षण किया और आवश्यक निर्देश दिए। व्यय पर्यवेक्षक ने आज सवेरे करीब साढ़े छह बजे छापर तिराहा स्थित एस एस टी का निरीक्षण किया। इसके बाद उन्होंने सांडवा, कातर छोटी व रुपेली में उड़नदस्ता का निरीक्षण किया और आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने दलों के प्रभारियों से कहा कि विधानसभा उपचुनाव के दौरान निर्वाचन व्यय पर प्रभावी नियंत्रण के लिए एस एस टी और एफ एस टी की पैनी नजर की जरूरत है। कोरोना महामारी के संक्रमण की रोकथाम एवं बचाव हेतु राजकीय लोहिया कॉलेज चूरू में आज कोरोना की दूसरी लहर को रोकने हेतु कॉलेज कैंपस में नो मास्क नो एंट्री अभियान शुरू किया गया। प्राचार्य दिलीप सिंह पूनिया के नेतृत्व में आज एन एस एस वॉलंटियर्स व एन सी सी कैडेट्स द्वारा कॉलेज के सामने से गुजरने वाले सभी वाहनों पर नो मास्क नो एंट्री जागरूकता के स्टिकर चिपकाए गए। प्राचार्य ने बताया कि राज्य सरकार के निर्देशानुसार कॉलेज में प्रथम व द्वितीय वर्ष एवं पी जी पूर्वार्ध के छात्रों का प्रवेश बंद कर दिया गया है। वहीं कॉलेज में आने वाले अन्य लोगों की सुरक्षा के तहत प्रवेश के लिए मास्क लगाना सख्ती से अनिवार्य किया गया है।
जिला मुख्यालय स्थित धर्म स्तूप के पास गोज्ञान भवन में आज इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत संचालित कॉमन सर्विस सेंटर द्वारा जिला स्तर पर आधार सेवा केंद्र का शुभारंभ किया गया। इस दौरान सी एस सी जिला प्रबंधक सी एल राहड़ व सत्यवीर ने बताया कि आधार सेवा केंद्र में आधार कार्ड से संबंधित सभी कार्य किए जाएंगे।
कॉमन सर्विस सेंटर द्वारा जिला स्तर पर आधार सेवा केंद्र का प्रारंभ किया गया है, जिसमें आधार से संबंधित सभी सेवाएं प्रदान की जाएगी, जैसे आधार, नया आधार बनाना, आधार में अपडेट करवाना, डेमोग्राफिक अपडेट, बायोमेट्रिक अपडेट, ये सारी सुविधाएं सरकारी जो दर है उस पर उपलब्ध करवाई जा रही है। तो मेरा जिले वासियों से अपील है कि आधार से रिलेटेड अगर कोई भी आप कार्य करवाना हो तो सी एस सी आधार सेवा केंद्र पर पधार कर आप सारे कार्य करवा सकते हो, वो भी सरकारी जो दर है उसके अनुसार। बच्चों का जो आधार कार्ड है या नया जो आधार इनरोलमेंट है वो बिल्कुल निःशुल्क करवाया जाता है। धन्यवाद।
रतनगढ़ की चिरंजी लाल धानुका उच्च माध्यमिक आदर्श विद्या मंदिर का आज सी बी ई ओ विक्रम सिंह चौहान ने निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने स्कूल में बनी अटल टिंकरिंग लैब का अवलोकन किया। इस दौरान चौहान ने कहा कि ऐसी गतिविधियों से विद्यार्थियों के कौशल विकास में बल मिलता है। लैब प्रभारी विनोद कुमार बालान ने लैब की जानकारी दी। इस मौके पर स्कूल परिवार के सदस्यों ने सी बी ई ओ का स्वागत भी किया। इस अवसर पर संकुल प्रमुख प्रधानाचार्य लोकेश कुमार चौमाल, नंद किशोर तामरायत, श्याम सुंदर ठठेरा, संजय कुमार इंदौरिया सहित कई लोग उपस्थित थे। नेशनल हाईवे ग्यारह पर निजी स्लीपर बस व ट्रक की हुई भिड़ंत में एक महिला की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं ट्रक चालक की चूरू में उपचार के दौरान मौत हो गई। हादसे में गंभीर घायल मुख्तियार सिंह व बस चालक शेर सिंह का चूरू के अस्पताल में उपचार चल रहा है। वहीं दस अन्य घायलों को प्राथमिक उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई है। पुलिस ने बस चालक शेर सिंह की रिपोर्ट पर मामला दर्ज कर मृतकों के शवों का पोस्टमार्टम करवाकर शव अंतिम संस्कार के लिए परिजनों को सुपुर्द कर दिए हैं। घटना के अनुसार कोटा से चलकर श्री गंगानगर जाने वाली स्लीपर बस को बीकानेर से झुंझुनू की ओर जा रहे ट्रक ने नेशनल हाईवे ग्यारह पर गांव बीरमसर के पास गुरुवार की अल सुबह टक्कर मार दी। हादसा इतना भीषण था कि ट्रक के आगे का कैबिन पूर्णतया क्षतिग्रस्त हो गया। वहीं बस रेत के टीले पर जा चढ़ी।
ये ब्रह्मसर से करीब एक किलोमीटर रतनगढ़ साइड में ट्रक जो रतनगढ़ से जयपुर की तरफ जा रहा था और प्राइवेट बस थी जो कोटा से गंगानगर जा रही थी, आमने सामने की टक्कर हुई। ट्रक ने रॉन्ग साइड में आके बस की टक्कर मारी, जिससे बस रोड से साइड में गिर गई और ट्रक का कैबिन भी पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया, जिसमें ट्रक चालक के भी काफ़ी चोटें हैं, जिनको भर्ती कराया। करीबन दस बारह बस में सवारियाँ उनको भर्ती कराए, जिनमें एक महिला की डेथ हो गई। चालू।
रतनगढ़ में प्राचीन श्याम मंदिर के पचपनवें वार्षिकोत्सव पर कांजी गेस्ट हाउस से श्याम मंदिर तक निशान यात्रा निकाली गई। बुधवार की शाम निकाली गई निशान यात्रा का जगह जगह स्वागत किया गया। वहीं रात्रि को एक भजन संध्या का भी आयोजन किया गया, जिसमें पूर्व मंत्री राजकुमार रिणवा, चेयरमैन प्रतिनिधि हेमंत सारस्वत, समाज सेवी विनोद डागा द्वारा ज्योत प्रज्वलित कर भजन संध्या का शुभारंभ किया गया। इस अवसर पर विधायक अभिनेश महर्षि, पालिका अध्यक्ष अर्चना सारस्वत, सालासर पुजारी रविशंकर पुजारी, प्रेम कुमार व्यास एवं गायक कलाकारों का आयोजन समिति के द्वारा दुपट्टा ओढ़ाकर व स्मृति चिन्ह भेंट कर अभिनंदन किया गया। रतनगढ़ पुलिस ने गोरक्षक दल के सदस्यों की सूचना पर दो जगह कार्रवाई करते हुए दो ट्रकों को जब्त कर तीस गोवंश को गौशाला भिजवाया तथा चार लोगों को गिरफ्तार कर पशु क्रूरता अधिनियम के अंतर्गत मुकदमा दर्ज किया है। ए एस आई सुरेश कुमार ने बताया कि गोगासर के पास पंजाब से महाराष्ट्र जा रहे ट्रक को रोककर तलाशी ली तो ट्रक में चौदह गोवंश मिले, जिन्हें गोगासर गौशाला में छोड़ा गया। वहीं दूसरी कार्रवाई sardarshahar बाईपास सड़क मार्ग की है। पुलिस ने एक ट्रक को रोककर तलाशी ली तो उसमें ग्यारह गाय एवं पांच बछड़े मिले। गोवंश को रतनगढ़ पिंजरापोल गौशाला में छोड़ा गया तथा ट्रक चालक को गिरफ्तार कर लिया गया।
श्री दादू दयाल सैंडस्टोन हमारे यहाँ पर करौली, धौलपुर, बंसी पहाड़पुर के पत्थरों पर कुशल कारीगरों के द्वारा नक्काशी व खुदाई का कार्य किया जाता है। अगर आपको अपने घर, फार्म हाउस, मंदिर की सजावट हेतु पत्थर की जाली, खूबसूरत फव्वारे, सुंदर झरने, झरोखे, गमले, शेर, हाथी, घोड़े, मूर्ति, भव्य चौखट, लैंप, सोफा सेट, छतरी, आकर्षक पिलर बनवाने हो तो संपर्क करें Shri Dadu Dayal sandstone, T point, Sardarshahar road, Ratangarh. Proprietor Pappuram Saini, Dosa वाले।
अब गर्मी में क्यों होना परेशान, जब आपके शहर में खुल चुका है कूलर्स का भव्य प्रतिष्ठान। तो चले आइए हरी ट्रेडिंग कंपनी के पास और ले जाइए अपना मनपसंद कूलर और पाइए गर्मी से राहत। हमारे यहाँ पर सभी प्रकार के लोहे, फाइबर व प्लास्टिक बॉडी के कूलर उपलब्ध है, वो भी वाजिब दामों में। एक से एक टॉप क्वालिटी के साथ में होम डिलीवरी की सुविधा भी उपलब्ध है। इसके साथ ही कूलर के सभी प्रकार के स्पेयर पार्ट्स, घास और हनीकॉम्ब भी उपलब्ध है। कोविड नाइन्टीन के बचाव हेतु मास्क लगाएं व सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करें, क्योंकि आपका स्वास्थ्य और सेवा ही हमारा ध्येय है। हमारा पता Hari trading company, bank of Baroda के सामने, पुरानी सड़क, चूरू। संपर्क करें भास्कर अग्रवाल, जगदीश प्रसाद अग्रवाल।